प्यारे प्यारे बच्चों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो आइए आज पढ़ने वाले हैं हम लोग कक्षा सात विज्ञान इकाई इक्कीस, जिसमें आपको पढ़ना है कंप्यूटर। कंप्यूटर के बारे में पढ़ेंगे और कंप्यूटर के पार्ट, कंप्यूटर की कितने प्रकार की मेमोरीज हैं, है ना, ये सब पढ़ना है। आउटपुट डिवाइस, इनपुट डिवाइस, इन सब के बारे में पढ़ना है। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो को। तो अगर वीडियो पर नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें आप लोग, वरना बाद में फिर भूल जाते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। तो पहले देखो कंप्यूटर इकाई किस दी गई है, कंप्यूटर, और इसमें जो मेन मेन चीज़ पढ़ना है ये देखो हेडिंग्स देखो लिखा है, इसमें पढ़ना है आपको इनपुट और आउटपुट डिवाइस, है ना, इनपुट और आउटपुट डिवाइस पढ़ना है, माउस पढ़ना है, कीबोर्ड पढ़ना है, सीपीयू, मॉनिटर, मेमोरी। क्लास सिक्स में हम लोगों ने पढ़ चुक पढ़ लिया है कि ये होते क्या हैं, इनके बारे में पढ़ लिया गया है, कंप्यूटर की जो पीढ़ियाँ हैं उसके बारे में पढ़ लिया गया था। तो और पढ़ना है कंप्यूटर ऑन और ऑफ कैसे किया जाता है, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर का परिचय देना है और सिस्टम का अनुप्रयोग भी बताया गया है, है ना। तो आइए, बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है वीडियो, तो शुरू करते हैं। देखो लिखा है कि पिछली कक्षा में आप पढ़ चुके हैं कि कंप्यूटर अनेक प्रकार के डिवाइस या यंत्र, डिवाइस का मतलब क्या होता है, यंत्र का प्रयोग होता है कंप्यूटर में। यह अनेक प्रकार के इलेक्ट्रॉनिक्स एवं विद्युत उपकरणों से मिलकर बना होता है, जिसमें keyboard, mouse, CPU, monitor, speaker आदि भाग होते हैं। प्रत्येक भाग के अलग-अलग कार्य निश्चित होते हैं। यह सामूहिक रूप से मिलकर एक सिस्टम की तरह कार्य करता है। इसमें इनपुट डिवाइस, है ना, आउटपुट डिवाइस, प्रोसेसिंग यूनिट एवं मेमोरी यूनिट होते हैं। इनका उद्देश्य कार्यों को तीव्र एवं शुद्ध तरीके से करना होता है। फिर देखो हेडिंग्स लिखी है कि इनपुट एवं आउटपुट डिवाइस। तो कक्षा छः में हम लोगों ने पढ़ा है, थोड़ा सा शॉर्ट में पढ़ा गया था, इसमें उनके बारे में डिटेल से वर्णन किया गया है। तो आइए पढ़ते हैं इनपुट डिवाइस और आउटपुट डिवाइस क्या होते हैं। तो देखो इनपुट डिवाइस में बताया गया है कि इनपुट डिवाइस, ये हेडिंग देखो पढ़ेंगे, इनपुट डिवाइस कंप्यूटर में जिस डिवाइस द्वारा निर्देश दिए जाते हैं उन्हें इनपुट डिवाइस कहते हैं। जैसे आप मोबाइल फ़ोन को वो देखते हैं तो मोबाइल फ़ोन में जो की कीपैड होती है, जो बटन लगे होते हैं, वो आपका इनपुट का कार्य करता है। उसी प्रकार से कंप्यूटर में एक भाग होता है जिसको इनपुट डिवाइस, जैसे आपका माउस हो गया, आपका कीबोर्ड हो गया है ना, स्कैनर हो गया, तो ये इनपुट डिवाइस होते हैं जो संदेशों को कंप्यूटर के अंदर भेजने का कार्य करते हैं। किसी भी निर्देश एवं डाटा को इनपुट डिवाइस के माध्यम से कंप्यूटर को उपलब्ध कराया जाता है। इनपुट उपकरणों का प्रयोग कंप्यूटर में आंकड़े डालने के लिए किया जाता है। कंप्यूटर में अनेक प्रकार के इनपुट डिवाइस प्रयोग किए जाते हैं, जैसे कीबोर्ड का प्रयोग किया जाता है, माउस का प्रयोग किया जाता है, स्कैनर का प्रयोग किया जाता है। जैसे हमने किसी कॉपी को स्कैन करना है तो आप क्या करते हो, प्रिंटर में रखते हो और स्कैनर के द्वारा इसको स्कैन कर लेता है, उसको कंप्यूटर में सेव कर लेता है, तो वो होगा स्कैनर। और कीबोर्ड सबसे अधिक प्रचलित इनपुट जो है उपकरण में से एक है, क्या? कीबोर्ड, है ना, जिसका प्रयोग कंप्यूटर में आंकड़े डालने और निर्देशों के लिए किया जाता है। तो आगे पढ़ेंगे कीबोर्ड होता क्या है, कैसा होता है, आप लोगों को मालूम भी होगा। तो फिलहाल यहीं पर इसका नाम ध्यान रखेंगे, कीबोर्ड होता है, माउस होता है, स्कैनर होता है, ये क्या है, ये आपके इनपुट डिवाइस होते हैं। फिर चलेंगे आउटपुट डिवाइस के बारे में, देखो क्या लिखा गया है। आउटपुट डिवाइस कंप्यूटर में वह डिवाइस जिनके माध्यम से हम निर्देशों का अंतिम निष्कर्ष या परिणाम प्राप्त करते हैं उसे आउटपुट डिवाइस कहते हैं। इनपुट डिवाइस हार्डवेयर का एक अवयव अथवा कंप्यूटर का मुख्य भौतिक भाग है जिसे छुआ जा सकता है। यह सूचना के किसी भाग तथा प्रकार जैसे ध्वनि, डाटा, मेमोरी आदि को प्रदर्शित करता है। आउटपुट डिवाइसों में सामान्यतः मॉनिटर, प्रिंटर, ईयरफोन और प्रोजेक्टर शामिल होता है। तो देखो जो आउटपुट डिवाइस होता है वो जो संदेश हम अंदर भेज रहे हैं कंप्यूटर के, उसके बाद जो हमको रिजल्ट देने का कार्य करता है, जो हमको रिजल्ट दिखाने का कार्य करता है, वो मॉनिटर करता है ना। क्या करता है? मॉनिटर करता है, उसी को आउटपुट कहते हैं। इसके अलावा जैसे हमने, हमें कोई हार्ड कॉपी निकालना है, कोई फोटो कॉपी निकालना है, तो हम प्रिंटर का प्रयोग करते हैं। तो प्रिंटर हमारा क्या है, वो आउटपुट का कार्य करता है ना, हमने रिजल्ट जो है हमको देता है, तो वो आउटपुट डिवाइस हो गया। जैसे हमको माइक होती है तो माइक में हम बोलते हैं तो आवाज़ जो है क्या है, हम आवाज़ भेजते हैं और उसके बाद स्पीकर, स्पीकर क्या करता है, हमको आवाज़ सुनाता है, तो आवाज़ उसमें से निकल रही है ना, तो ये रिजल्ट निकल रहा है, तो वो क्या हो गया आपका आउटपुट डिवाइस हो गया। तो आउटपुट वह डिवाइसें होती हैं जो मतलब जो है रिजल्ट देती हैं, परिणाम देती हैं हमको, तो वो हो जाती हैं आउटपुट डिवाइस। इसके बाद इसके बारे में देखो, माउस के बारे में। अब ये माउस क्या है, तो माउस के बारे में लिखा गया है, माउस आपका क्या होता है, इनपुट डिवाइस होता है। क्या होता है, इनपुट डिवाइस। तो सबसे पहले देखते हैं कि माउस के बारे में क्या लिखा गया कि माउस कंप्यूटर की सर्वाधिक प्रचलित पॉइंटर डिवाइस है। यानी पॉइंटर का मतलब पॉइंट रखा जा सकता है, इसके पॉइंट रखते हैं और क्लिक करने का कार्य करता है माउस, है ना। किसी भी कर्सर के द्वारा उसको घुमाते हैं माउस के द्वारा कर्सर को घुमाते हैं, जिसका प्रयोग चित्र या ग्राफिक्स बनाने के साथ साथ किसी बटन या मेन्यू पर क्लिक करने के लिए किया जाता है। इसकी सहायता से हम कीबोर्ड का प्रयोग किए बिना अपने पीसी यानी पर्सनल कंप्यूटर, है ना, पीसी का मतलब क्या है यहाँ, पर्सनल कंप्यूटर को को नियंत्रित कर सकते हैं। माउस में दो या तीन बटन होते हैं जिसकी सहायता से कंप्यूटर के निर्देश दिए जाते हैं। माउस को घुमाने या हिलाने पर स्क्रीन पर पॉइंटर उसी के अनुसार घूमता है। माउस के नीचे की ओर रबर की गेंद यानी बॉल होती है। समतल सतह पर माउस को हिलाने पर यह गेंद घूमती है, है ना। तो देखो ये माउस आपका बना हुआ है और इस माउस में जो है देखो आपको सब चीज़ें दिखाई नहीं देंगी, लेकिन हमको बता दें ये आपका जो नीचे वाला भाग है इस इस पर हम जब इसको रगड़ते हैं ना, इसको जब हिलाते हैं, इस पर घुमाते हैं, तो जो कंप्यूटर में कर्सर बना होता है वो क्या करता है, उसी के अनुरूप जो है वो भागने लगता है, इधर उधर दौड़ने लगता है। और इसमें जो यहाँ पर एक बटन लगा होता है, एक यहाँ पर बटन लगा होता है और बीच में जो है क्या होता है, आपने देखा होगा माउस बीच में एक जो है गोल पहिया गेंद टाइप का लगा होता है, उसको जो घुमाने पर कर्सर ऊपर और नीचे जा, जाता है ना, तो ये आपका कार्य हो जाता है। तो ये दो बटन इधर उधर होते हैं और बीच में एक क्या होता है, गेंद लगा होता है जिसको घुमाने पर ऊपर नीचे कर्सर जाता है। तो ये आपका माउस हो गया, ठीक। इसके बाद देखो माउस के प्रकार, तो माउस कितने प्रकार के होते हैं, मार्केट में किस प्रकार के उपलब्ध हैं, तो वो देखते हैं। सबसे पहला माउस का प्रकार दिया गया है, माउस प्रायः तीन प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के। तो याद रखना है माउस तीन प्रकार के होते हैं। मैकेनिकल माउस होता है, दूसरा है प्रकाशीय माउस होता है और तीसरा है तार रहित माउस होता है, यानी लेंस वाला है ना, तो वो तार रहित वायरलेस। मैकेनिकल की बात करेंगे तो इसके निचले भाग में एक रबर की गेंद लगी होती है। जब माउस को सतह पर घुमाते हैं तो वह उस खोल के अंदर घूमती है। माउस के अंदर गेंद घूमने से इसे इसके अंदर के सेंसर कंप्यूटर के संकेत को देता है। तो ये जो कंप्यूटर होगा वो माउस होगा तो मैकेनिकल माउस कहलाएगा। इसके बाद है प्रकाशीय माउस। प्रकाशीय माउस में क्या होता है, ये नॉन मैकेनिकल माउस होता है, यानी इसमें मैकेनिकल कोई कार्य नहीं होता है, ये नॉन मैकेनिकल होता है। इसमें प्रकाश की एक किरण पुंज है ना, एक पुंज इसके नीचे की सतह से उत्सर्जित होती है, जिसके परिवर्तन के आधार पर यह ऑब्जेक्ट की दूरी तथा गति तय करता है।
इसके बाद है तार रहित वायरलेस माउस, है ना। तो इसके बारे में देखेंगे तो ये लिखा है कि यह रेडियो आवृत्ति, या रेडियो आवृत्ति यानी रेडियो फ्रिक्वेंसी तकनीकी की सहायता से कंप्यूटर की सूचना कम कम्युनिकेट करता है। इसमें दो मुख्य कंपोनेंट्स ट्रांसमीटर तथा रिसीवर होते हैं। ट्रांसमीटर माउस में होता है और रिसीवर कंप्यूटर से जुड़ा होता है और यह सिग्नल को प्राप्त करता है। तो कोई भी वायरलेस चीज़ होती है तो उसमें दो चीज़ें लगी होती हैं, ट्रांसमीटर और रिसीवर, है ना। जैसे कि आप लोग जो है देखते होंगे कि जो आपका रिमोट कंट्रोल होता है टीवी का, तो वो क्या होता है, वो वायरलेस होता है। तो वो उसी प्रकार से ये माउस कार्य करता है, है ना। तो आगे करते हैं कि कंप्यूटर माउस के क्या कार्य होते हैं। तो माउस के कार्य लिखा गया है कि क्लिकिंग, डबल क्लिकिंग, दाएँ क्लिकिंग और ड्रैगिंग और स्क्रॉलिंग, ये कार्य करता है। यानी किसी साइड को स्क्रॉल करना है, ऊपर नीचे करना है, कोई भाग नहीं दिखाई दे रहा है तो उसको जो है स्क्रॉल किया जाता है, तो वो स्क्रॉलिंग। और इसके बाद दाएँ क्लिक भी किया जाता है, बाएँ क्लिक किया जाता है और डबल क्लिक किया जाता है ना। किसी ऐप को मेन मेन्यू मेन्यू को खोलने के लिए डबल क्लिक किसी किसी ऐप पर किया जाता है, तब जाके खुलता है। तो कंप्यूटर चलेंगे तो जो चलाएंगे तब इसमें जो है जानकारी हो जाएगी। अगला देखो इसमें दिया गया है कार्य क्या है, माउस को इधर उधर सरकाने से माउस पॉइंटर स्क्रीन पर किसी भी दिशा में घूमता है। तो ये आपका दूसरा कार्य। तीसरा कार्य है माउस का बटन दबाकर एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जा ले जाने यानी ड्रैगिंग पर वह स्थान काला हो जाता है जिससे सेलेक्ट करते हैं, है ना। जब किसी माउस से किसी स्थान पर दबाते हैं या दबा कर रखते हैं तो वह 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 चीज़ होती है, या कोई फाइल हो या कोई ऐप हो तो उसको दूसरे स्थान पर उठाकर ले जाया जाता। मान लो यहाँ पर है, हमने क्लिक किया यहाँ पर और क्लिक करके यहाँ पर उसको लाया जा सकता है। तो ये कार्य करता है माउस का। ये तीसरा कार्य हो गया। अगला कार्य देखेंगे, लिखा गया है उसके डेस्कटॉप के आइकॉन पर रख कर लगातार दो बार बायां बटन दबाने पर संबंधित सॉफ्टवेयर खुल जाता है। यानी जो होम स्क्रीन होती है कंप्यूटर की, उस पर अगर माउस से दो बार क्लिक किया जाएगा तो सॉफ्टवेयर वो खुल जाएगा, वो जो ऐप होगा वो खुल जाएगा। तो ये कार्य करता है। और अगला है स्क्रीन पर एक बालू घड़ी, स्क्रीन पर एक बालू घड़ी यह संकेत करती है कि कंप्यूटर आंतरिक रूप से कार्य कर रहा है। आपको आपको तब तक इंतज़ार करना पड़ेगा जब तक यह फिर से तीर ना बन जाए, है ना। जैसे कभी-कभी होता है कि कंप्यूटर जब चलाओ तो उसमें क्या होता है, तीर का निशान होता है, वो कर्सर होता है, लेकिन कभी-कभी वो गोल गोल जो है सर्च, जैसे सर्च कर रहा है वो वैसे होने लगता है। तो वो क्या है, जब तक वो कार्य पूरा नहीं होता, प्रोसेसिंग जब तक पूरी नहीं हो जाएगी तब तक वो तीर नहीं बनेगा। तो ये कार्य भी करता है, संकेत करता है कि हाँ कंप्यूटर में प्रोसेसिंग हो रही है अभी। इसके बाद देखो पुनः एक बार माउस के दाएँ बटन को दबाने पर विंडोज़ के अन्य विकल्प खुल जाते हैं। इस बात पर निर्भर करता है, यह इस बात पर निर्भर करता है कि स्क्रीन पर विंडोज़ खुला हुआ है या कोई अन्य सॉफ्टवेयर खुला हुआ है, तो इस बात को निर्भर करता है। इसके बाद देखो कीबोर्ड, तो कीबोर्ड के बारे में पढ़ेंगे, चित्र बना हुआ है, इसको समझ लीजिए थोड़ा सा। तो इसमें देखो ये कीबोर्ड बना हुआ है। आप लोग जब अपने घर में या आसपास पड़ोस में computer की दुकान पर जब computer देखेंगे तो उसमें जो है कीबोर्ड आपको नज़र आएगा। तो इसमें जो है टैब की बनी होती है, जिस पे लिखा भी होता है टैब, और शिफ्ट की बनी होती है, शिफ्ट की है ये वाली। तो इसके बाद देखो एरो की लिखी है, एरो की है एक इधर दाएँ बाएँ और ऊपर नीचे, ठीक। ये आपकी क्या है, एरो की होती है, इनको एरो की कहते हैं। और एंटर की, एंटर की इसमें एक ये इंटर की होती है और ये एक ए इंटर की होती है, दो इंटर की होती हैं इसमें, तो ये ध्यान रखना। और ऊपर जो ये वाली बारह की होती हैं, ये फंक्शनल की कहती हैं, इसमें लिखा होता है F one, F two, F three, F four, F twelve तो लिखा होता है, तो ये फंक्शंस की होती हैं। बैक स्पेस की होती है, ये वाली बैक स्पेस की होती है, यहीं पर कहीं डिलीट की होगी, है ना, कैप्स लॉक की होगी, टैब की होगी, तो ये सब की होती हैं। बाकी एक्स वाई जेड अल्फ़ाबेट यहाँ पर होता है और न्यूमेरिकल जो होती हैं वो यहाँ पर होती है, बाकी न्यूमेरिकल यहाँ भी दिए गए होते हैं। तो ये पूरा जो है आपका जब आप कीबोर्ड देखेंगे तब समझ में आ जाएगा। इसके बाद देखिए पढ़ते हैं थोड़ा सा कीबोर्ड के बारे में। लिखा गया है कि कीबोर्ड एक इनपुट डिवाइस है। कैसा डिवाइस है? इनपुट डिवाइस, जिससे हम computer में संकेतों को भेजते हैं। इसके द्वारा प्रोग्राम एवं डाटा को computer में एंटर किया जाता है। यह टाइपराइटर की के कीबोर्ड जैसा ही होता है। जैसे आप लोग तहसील या ब्लॉक में जाइए तो वहाँ पर क्या है, टाइपराइटर बैठे होते हैं। कोई भी आपको टाइप कराना है तो उसके पास ले जाते हैं, तो जैसे उनकी मशीन होती है टाइपराइटर उसको कहते हैं, उसी प्रकार से ये कीबोर्ड भी होता है। इसमें अल्फ़ाबेट्स, नंबर की और स्पेशल की होती हैं, फंक्शंस की होती हैं और मोमेंट मोमेंट की होती हैं और पंचुएशन की होती हैं। पंचुएशन का मतलब होता है जिसमें कामा, अर्ध बीमा, अर्ध विराम होता है, पूर्ण विराम होता है ना, और पॉइंट भी होता है। तो ये क्या है, पंचुएशन की कही जाती हैं, है ना, कामा, इन्वर्टेड कामा, ये सब पंचुएशन की। जब एक की दबाई जाती है तब एक इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल उत्पन्न होता है, जब जो कि कीबोर्ड एन एनकोडर नाम के इलेक्ट्रॉनिक सर्किट द्वारा डिटेक्ट किया जाता है। computer के कीबोर्ड में टाइप राइटर पर मिलने वाली सभी कीज होती हैं और कुछ अतिरिक्त की भी होती हैं। ये अतिरिक्त की कर्सर कंट्रोल, इंसर्ट, डिलीट और स्क्रॉल कंट्रोल की होती हैं। कुल मिला के 104 की होती हैं। ये ध्यान रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि कीबोर्ड में कितनी कुल मिला के की होती हैं, तो 104 की होती हैं। आगे बढ़ेंगे, लिखा गया है कि कर्सर नियंत्रण।
कर्सर नियंत्रण की, कर्सर नियंत्रण की जिसको एरो का निशान बना होता है, जिन्हें हम बाएं दाएं नीचे और ऊपर एरो करते हैं। कर्सर की की मदद से कर्सर को स्क्रीन पर बाएं दाएं ऊपर और नीचे लाने कार्य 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 करते हैं, ले जाने का कार्य करते हैं। फंक्शनल की क्या होती हैं इसके बारे में थोड़ा सा लिखा गया है कि एफ वन से लेकर एफ ट्वेल्व तक है ना होती हैं, और यह की अलग अलग सॉफ्टवेयर में अलग अलग तरह से कार्य करती हैं। ये फंक्शनल की होती हैं, ऊपर की लाइन में बनी होती हैं। इसके बाद है टाइपराइटर की, ये क्या होती हैं, इसमें अक्षर, संख्या और अन्य संकेत भी छपे हुए होते हैं। इसके बाद है न्यूमेरिक की, तो न्यूमेरिक का मतलब क्या होता है, न्यूमेरिकल यानी जो अंक होते हैं एक दो तीन चार, है ना, कैलकुलेटर कार्य करते हैं। तो कीबोर्ड के दाईं ओर होते हैं, कहाँ होते हैं, दाईं ओर। इसमें कैलकुलेटर जैसे बटन बने होते हैं, जिसमें आपको एक दो तीन से लेकर नौ तक गिनती होती है, साथ में जीरो भी होता है, है ना, प्लस माइनस और गुणा भाग ये आपको मिल जाएंगे न्यूमेरिक की में। इसके बाद है कैप्स लॉक। कैप्स लॉक की होती है, इसके बारे में देखो थोड़ा सा। बटन को एक बार दबाकर छोड़ देने के बाद टाइप करके अक्षर बड़े, ठीक, उसमें एक लाइट होती है। कैप्स लॉक वाले में क्या है, लाइट भी लगी होती है, जब लाइट जलती है तो क्या होता है, कैपिटल अक्षर बनते हैं, अंग्रेजी के कैपिटल अक्षर बनेंगे, टाइप करने होने लगते हैं। और फिर दोबारा बटन दबाकर छोड़ देते हैं तो टाइप करने पर शब्द जो है छोटे टाइप होने लगते हैं। तो ये आपको ध्यान देना है। तो ये होगा कैप्स लॉक। इसके बाद है शिफ्ट की। शिफ्ट की क्या होती है कि शिफ्ट की को दबाकर अक्षर टाइप करने पर वो बड़ा टाइप होता है। एंटर या रिटर्न की, इसके इस्तेमाल दो कामों के लिए किया जाता है इसका इस्तेमाल। पहला है स्क्रीन पर लिखे निर्देशों को एंटर की दबाकर प्रोसेस यानी सीपीयू तक भेजा जाता है कि प्रोसेसिंग होने लगे उस कार्य पर। और दूसरा कार्य होता है कि अक्षर टाइप करने के बाद एंटर की दबाने से कर्सर लाइन लाइन तक पहुंच जाती है, ये कार्य होता है। कर्सर नई लाइन तक पहुंच जाता है, एंटर की या रिटर्न की का कार्य होता है। और अगला है डिलीट की। डिलीट की से स्क्रीन पर अक्षर लिखा जो होता है वो मिट जाता है, ये कार्य करता है। तो डिलीट सबको मालूम होगा, डिलीट करना है ना। और इसके बाद है बैक स्पेस, दबाने से कर्सर एक अक्षर पीछे आ जाता है तथा जिस अक्षर पर कर्सर पहले या पहले था वह मिट जाता है। इसके अलावा और भी की हैं जो अलग अलग कार्यों के लिए प्रयुक्त की जाती हैं।
आप पढ़ेंगे सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट यानी सीपीयू के बारे में। सीपीयू क्या लिखा है सीपीयू के बारे में, देखो ये होता है computer का दिमाग कहा जाता है। लिखा है, लिखा भी है कि सीपीयू computer का मस्तिष्क का ब्रेन होता है। इसका मुख्य कार्य है प्रोग्राम को चलाना और अन्य सभी घटक जैसे मेमोरी, कीबोर्ड और प्रिंटर आदि के कार्य को कंट्रोल भी करता है। computer की ये यह यूनिट अंकगणित, तार्किक नियंत्रण से जुड़े कार्य, इनपुट कार्य, आउटपुट कार्य संपन्न करती है। इसे आमतौर पर प्रोसेसर के रूप में भी जाना जाता है। इसे computer में मदरबोर्ड, इसे computer में मदरबोर्ड पर लगाया जाता है और मदरबोर्ड के माध्यम से ही computer के अन्य घटक एक दूसरे से जुड़े होते हैं। इसके बाद है कि सीपीयू के मुख्य घटक। तो सीपीयू के मुख्य घटक कौन-कौन से हैं? तो पहला है अंकगणितीय तर्क इकाई। पहला भाग है सी सीपीयू का ए एल यू जिसे कहते हैं, अर्थमेटिकल लॉजिक यूनिट, है ना। तो ये अंकगणितीय तर्क इकाई इसको कहते हैं, पहला भाग है ये। और processor, register, control unit CPU के घटक हैं। Desktop, laptop, tablet, computer, smartphone आदि सभी उपकरणों में सीपीयू का उपयोग किया जाता है। मेमोरी, अब पढ़ते हैं मेमोरी के बारे में। तो मेमोरी के बारे में थोड़ा सा लिखा गया है और कितने प्रकार की मेमोरियां हैं इसके बारे में बताया गया। मेमोरी computer का महत्वपूर्ण भाग होता है जिसमें डाटा को स्थायी या अस्थायी रूप से संग्रहित करते हैं। मुख्यतः दो प्रकार की होती हैं, पहला स्थायी मेमोरी और दूसरा अस्थायी मेमोरी, है ना। पहला क्या है, अस्थायी मेमोरी और दूसरा स्थायी मेमोरी। यानी कुछ ऐसी मेमोरी होती हैं जो किसी भी डाटा को कुछ समय के लिए केवल स्टोर करती हैं और कुछ मेमोरी होती है जो केवल एक बार सेव कर दो किसी भी डाटा को, वो सदैव आपको उसी प्रकार से बनी रहेंगी। तो पहला है रैम। रैम को आर ए एम, है ना, ये आप लोग क्लास सिक्स में पढ़ चुके हैं। तो ये रैम के बारे में बताया जा रहा है। रैम है रैंडम एक्सेस मेमोरी। यह एक स्थायी मेमोरी है, अस्थायी है, यानी इसमें जो सूचना होगी वो डिलीट हो जाएगी कुछ समय के बाद। किसी, किसी भी डेटा अथवा सूचना को संचित करने के लिए रैम का उपयोग करते हैं। इसमें डेटा अथवा सूचना को आवश्यकता अनुसार पढ़ा एवं परिवर्तित किया जाता है। यह सूचना रैम में तब तक ही रहती है जब तक पावर सप्लाई रहती है। पावर सप्लाई बंद होने पर सारी सूचना विलुप्त हो जाती है।
अगला प्रकार है री रोम। रोम क्या होता है, इसको हम कहते हैं R O M, read only memory, है ना। ये एक भाग होता है और इसको यह ये क्या है, स्थायी मेमोरी है। क्या है, स्थायी मेमोरी, यानी इसका मतलब है कि इसमें जो चीज़ें सेव कर देते दी जाती हैं वो सदैव आपका जो है बनी रहती हैं, चाहे आपका सिस्टम ऑफ हो जाए और चाहे ना ऑफ हो तब भी जो है बनी रहेंगी। जब लिखा ये स्थायी मेमोरी है, जब पावर सप्लाई स्विच ऑफ हो जाती है तब भी मेमोरी में संग्रह किया गया डाटा विलुप्त नहीं होता है, है ना। और इसके बाद है हार्ड डिस्क। हार्ड डिस्क क्या है कि यह स्थायी मेमोरी होती है। हार्ड डिस्क सूचना संग्रह करने हेतु प्रयोग की जाती है। यह computer के अंदर लगी होती है। इसमें घूमने वाले डिस्क होते हैं जिसमें चुंबकीय लेप लगा होता है और इस डिस्क में डाटा भंडारण कर देने पर डाटा डिलीट नहीं होती और लंबे समय तक सुरक्षित रहती है, है ना। तो ये आपका क्या है, हार्ड डिस्क है। कैमरे जैसे होते हैं, कैमरों में हार्ड डिस्क लगाई जाती है, कैमरे की जो मेमोरी होती है वो। और इसके बाद पढ़ेंगे कॉम्पैक्ट डिस्क। कॉम्पैक्ट डिस्क क्या होती है, डीवीडी और सीडी, पहले के तावे जो आते थे वो क्या है, कॉम्पैक्ट डिस्क कहलाते थे। लिखा गया है इसके बारे में, कॉम्पैक्ट डिस्क में भी आंकड़ों को सुरक्षित रखा जाता है। तो मेमोरी कार्य करता है जिसमें आंकड़े अंकीय प्रारूप में संचित होते हैं। मूल रूप से इसका विकास ध्वनि रिकॉर्डिंग के लिए हुआ था। बाद में इसका प्रयोग अन्य आंकड़ों के संचय के लिए भी किया जाने लगा। संक्षेप में इसे सीडी कहा जाता है। क्या कहता है, सीडी। तो उसी प्रकार से सीडी और डीवीडी चलती है ना, अब नहीं चलती है, पहले चलती थी। तो सीडी में क्या है, ये तवे लगाए जाते थे और वो तवे में कई, जब सीडी चलती थी तो उसमें केवल एक फिल्म आती थी, है ना। और जब डीवीडी आने लगी तो उसमें चार पांच फिल्में स्टोर करने का जो है संग्रह होने लगा। तो ये आपको ध्यान रखना क्या है, कॉम्पैक्ट डिस्क है। इसके बाद पढ़ेंगे कम पेन ड्राइव। पेन ड्राइव क्या होता है, देखो computer का जो computer जो होते हैं उसमें पेन ड्राइव का प्रयोग किया जाता है। पेन ड्राइव यह एक पोर्टेबल पोर्टेबल जो है यूनिवर्सल सीरियल बस यानी यूएसबी फ्लैश मेमोरी डिवाइस है और जिसमें डाटा यानी आंकड़ों को फाइल, ऑडियो, वीडियो को संग्रहित और स्थानांतरित किया जा सकता है। यह भिन्न भिन्न क्षमताओं में उपलब्ध होती हैं। इसे computer के यूएसबी पोर्ट में लगाकर उपयोग किया जाता है, है ना। तो computer का जो भाग होता है उसमें यूएसबी लगी बनी होती है, उसमें इसको लगाकर ये वाला हिस्सा और प्रयोग किया जाता है। यहाँ पर मेमोरी का कार्य होता है, यहाँ पर मेमोरी आपकी बनी होती है, इसी में स्टोर होता है सब। और सूचनाओं का भंडारण करता है। इसके बाद है मॉनिटर। मॉनिटर के बारे में सभी लोगों को जानकारी होगा। मॉनिटर होती क्या है, एलसीडी होती है बड़ी बड़ी और टीवी नुमा है ना, ये सबके घर में लगभग होती है। मॉनिटर कंप्यूटर का मुख्य आउटपुट डिवाइस है। क्या है? Output device. Computer पर प्रयोग किए जाने वाले प्रत्येक कार्य को यह दिखाता है। इसके द्वारा प्रयोगकर्ता और कंप्यूटर के बीच में संबंध स्थापित होता है। मॉनिटर डाटा और सूचनाओं को प्रदर्शित करता है। यह कलर या ब्लैक एंड वाइट टाइप के अनुसार ही पिक्चर को दिखाते हैं, है ना। जो पहले की टीवी होती थी वो ब्लैक एंड वाइट होती थी, जिसको सादी पिक्चर कहते हैं, है ना। और अब जो है क्या कलरफुल आने लगी, अब तो क्या है एलसीडी भी आने लगी हैं। Colour monitor black and light monitor से अधिक कीमती होती हैं। जो ब्लैक ब्लैक एंड वाइट होती थी उनसे महँगी आती हैं कलर्स मॉनिटर, है ना। जब जब भी आप कुछ कीबोर्ड पर टाइप करते हैं तो आप उसे आप उसे मॉनिटर पर देख सकते हैं। इसकी संरचना टेलीविज़न की तरह होती है। सामान्यतः मॉनिटर दो प्रकार के होते हैं, सीआरटी और टीएफटी, दो प्रकार के होते हैं। देखते हैं कि सीआरटी मॉनिटर जो होता है वो देखो कैसा बना है। सीआरटी मॉनिटर, सारी सीआरटी मॉनिटर ये होता है और जो टीएफटी मॉनिटर होता है वो इस प्रकार से होता है। इसमें क्या होता है, इसमें पीछे ट्यूबलाइट जो है लगी होती है लंबी लंबी, तो वो होता है। इसमें कई प्रकार कई लेंस लगे होते हैं। और इसमें जो है ये क्या है, ये आपकी क्या है, ये आपकी एलसीडी टाइप की होती है। इसके बाद है कंप्यूटर ऑन ऑफ करना। कंप्यूटर को ऑन कैसे करोगे, ऑफ कैसे करोगे। तो कंप्यूटर के सीपीयू में मुख्य रूप से पावर ऑन और पावर ऑफ, है ना, बटन होता है। कभी-कभी यह बटन सीपीयू के पीछे की ओर लगा होता है और इस बटन को दबाने पर कंप्यूटर में विद्युत संचालन होने लगता है तथा यह कार्य करने के लिए तैयार हो जाता है और इस बटन को पुनः दबाने पर कंप्यूटर बंद हो जाता है। रीसेट बटन द्वारा बिजली से बिना संपर्क तोड़े कंप्यूटर को दोबारा चालू कर सकते हैं। तो ये आपका हो जाता है। इसके बाद है यूटिलिटी सॉफ्टवेयर। तो यूटिलिटी सॉफ्टवेयर क्या है इसके बारे में देखो, लिखा गया है यूटिलिटी सॉफ्टवेयर को सर्विस प्रोग्राम के नाम से भी जाना जाता है। इसका प्रयोग कंप्यूटर को रिपेयर करने के लिए करते हैं। जैसे हमारे कंप्यूटर में वायरस आ जाता है तो हम एक एंटीवायरस का प्रयोग किया जाता है, है ना। क्या करते हैं, एक एंटीवायरस का प्रयोग किया करते हैं। उदाहरण के लिए डिस्क फाइल रिकवरी प्रोग्राम और स्टोरेज बैकअप प्रोग्राम आदि यूटिलिटी प्रोग्राम है। यानी जो कंप्यूटर के अंदर वायरस घुस जाते हैं, वायरस जो है अंदर चले जाते हैं, तो उनको ना आए या उनको ख़त्म करने के लिए जो है यूटिलिटी यूटिलिटी सॉफ्टवेयर का प्रयोग किया जाता है। जिसमें दो तीन नाम दिए गए हैं, फाइल रिकवरी प्रोग्राम और स्टोरेज बैकअप प्रोग्राम।
ये नाम जो है याद रखना है। इसके बाद देखो पढ़ते हैं कि हमने क्या सीखा है लेसन में। लेसन में हमने सीखा है कि computer में जिस डिवाइस द्वारा निर्देश दिए जाते हैं वो इनपुट डिवाइस होते हैं ना। किसी भी निर्देश एवं डाटा को इनपुट डिवाइस के माध्यम से computer को उपलब्ध कराया जाता है, यानी computer को उपलब्ध कराया जाता है, computer के अंदर भेजा जाता है, वो इनपुट डिवाइस होते हैं। मॉनिटर computer का मुख्य आउटपुट डिवाइस है जो computer पर किए जाने वाले प्रत्येक कार्य को दिखाता है। इसकी संरचना टेलीविज़न की तरह होती है। इसके बाद है निर्देशों को एक समूह, निर्देशों को एक समूह जो एक विशेष कार्य करता है सॉफ्टवेयर या प्रोग्राम कहलाता है। सॉफ्टवेयर परिणाम को भी निर्धारित करता है तो वो सॉफ्टवेयर होते हैं। इसके अलावा है कीबोर्ड एक इनपुट डिवाइस है, इसके द्वारा प्रोग्राम एवं डाटा को computer में एंटर किया जाता है। यह टाइपराइटर की के कीबोर्ड जैसा ही होता है। तो ये लेसन आपका कंप्लीट होता है और कल जो है इसके अभ्यास प्रश्न करा दिए जाएंगे। जितने भी अभ्यास प्रश्न हैं, जिसमें से प्रश्न हैं वो सारे लिखवा दिए जाएंगे। तो आज का जो कार्य है वो आपको ढंग से ये लेसन जो है आपको पढ़ लेना है। तो मिलते हैं कल इसी क्लास में और इसी चैप्टर के कुछ प्रश्नों को लेकर, जिसमें से उत्तर उसके आपको दिए जाएंगे।